नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा कर रहे हैं डॉक्टर सत्यजीत रथ के साथ कोविड-19 वैक्सीनेशन जो शुरू हुआ उसके बारे में। सत्यजीत, अभी जो देखने को मिल रहा है कि सरकार पहले कह रही थी, हमारी जो क्लियरेंस या जो सैंक्शन करती है वैक्सीन्स को, उन्होंने कहा था कि emergency use in clinical trial mode, मतलब हम covaxin को इजाज़त दे रहे हैं इसका इस्तेमाल करना, पर इसको एक क्लिनिकल ट्रायल मोड में, मतलब एक क्लाप, क्योंकि जो स्टेज थ्री की क्लिनिकल ट्रायल्स है वो नहीं हुई है, तो उसके साथ हम कंबाइन करना चाहते हैं। ये हमारे शो में भी आपने जिक्र किया है कि इसकी मतलब क्या है किसी को समझ में नहीं आ रहा, और ये अभी जो लग रहा है कि पूरी तरह से वैक्सीन प्रोग्राम के अंतर्गत है और इसके अलावा लोगों से दस्तखत करा ली जा रही है तथाकथित कंसेंट फॉर्म, पर कोई ऑप्शन नहीं दी जा रही है जो हेल्थ वर्कर्स है उनको कि आप कौन सा वैक्सीन लेंगे, उन पर थोपी जा रही है। तो इसके बारे में आपको क्या लगता है कि ये कंसेंट फॉर्म इस तरह से दस्तखत कराना और ये emergency use in clinical trial form जो कही गई थी, ये कहाँ तक ये एक्चुअली प्रैक्टिस में लाई जा रही है?
तो प्रबीर, हमने दो तीन चीजें हमारे दर्शकों के ध्यान में लानी चाहिए। पहली बात तो ये है कि वैक्सीनेशन की जो मुहिम चल रही है उसमें सबसे बड़ा हिस्सा जो है, जो है वो है कोविशील्ड का, ना कि covaxin का। तो
दुगना है, कोविशील्ड दुगना इस्तेमाल की जा रही है। अभी जो डेढ़ करोड़ लगभग one point six, sixteen million जो कह सकते हैं अब डोजेस दी जा रही है, उसमें करीब 55 लैक्स है आपकी covaxin और 1.1 करोड़ जो है ये आपका कोविशील्ड है।
तो अब थोड़ा तफसील में घुस रहे हैं, माफ कीजिएगा, लेकिन आप जो आंकड़े बता रहे हैं वो वो आंकड़े हैं जितने खरीदे गए हैं।
हाँ, सही है,
वो ये वो आंकड़े नहीं हैं जिनकी डिलीवरी हो चुकी है।
सही है।
तो जिनकी डिलीवरी हो चुकी है वो आंकड़े अगर देखने लगो तो इसमें बहुत बड़ी तफावत है।
हम्म।
कोविशील्ड के आंकड़े बहुत ज्यादा हैं आज की तारीख में और covaxin के आंकड़े बहुत कम हैं।
कोवि कोविशील्ड को लेकर कोई वैसी परेशानी नहीं है। हाँ, सवाल तो है कि कोविन का ऐप कितना अच्छा काम करता है, वैक्सीनेटर्स मौजूद हैं या नहीं, कोल्ड रेफ्रिजरेटर्स ठीक तरीके से चल रहे हैं या नहीं, इस तरीके के जो जो अड़चने आ सकती हैं वो तो किसी भी बड़े पैमाने पर मुहिम चलाने में आएंगी, वो अब हिंदुस्तान है, निपट लेंगे।
हिंदुस्तान है और दूसरे जगहों पर भी इस तरह की प्रॉब्लम्स आ रही है, तो कोई अनोखी चीज नहीं है ये।
जी जी जी, लेकिन covaxin को लेकर जब हम बात करेंगे तो हमने दो बातें याद रखनी चाहिए। एक तो उसके आंकड़े कम हैं आज, ये तो मानना पड़ेगा कि आंकड़े बढ़ेंगे, लेकिन आज की तारीख में कम है। दूसरा मुद्दा जो है वो ये है कि covaxin लेने में कोई खतरा नहीं है। covaxin को लेकर किसी को कोई गंभीर दुष्परिणाम नहीं होने वाले। तो फिर हम लोग चिंतित किस मुद्दे पर हैं? तो जो आपने कहा कि जो एक सरकारी प्रशासनिक प्रक्रिया होनी चाहिए, जो साफ होनी चाहिए, सही होनी चाहिए और पारदर्शिता दिखानी चाहिए उस प्रक्रिया में, ये मुद्दे, इन मुद्दों पर covaxin का इस्तेमाल खरा नहीं उतर रहा। अब उसमें आपने जो बात छेड़ी वो बात है कंसेंट फॉर्म की, इजाजत की। इजाजत की हर एक वैक्सीन लेने वाले से इजाजत लेने की जरूरत ये है कि जो अनुमति दी गई है, जो अप्रूवल दी गई है, वो क्लिनिकल ट्रायल मोड में है। अब ये क्लिनिकल ट्रायल कैसे चलेगी, उसके आंकड़ों की छानबीन कैसे होगी, इसके बारे में पूरी संदिग्धता है आज, हम कुछ नहीं जानते। लेकिन चूंकि वो क्लिनिकल ट्रायल मोड में अप्रूव हुई है, उसलिए कंसेंट फॉर्म जरूरी है। अब जब कंसेंट फॉर्म पे आप दस्तखत करते हो तो ये माना जाता है कि आप सोच समझ के अपने विचार से, अपने निर्णय से हाँ या ना पूरी स्वतंत्रता के साथ तय कर रहे हो,
स्वेच्छापूर्वक अपनी
इच्छा पूर्वक कर रहे हो। जब सरकार ये कहती है कि आज आपका नंबर आया हुआ है वैक्सीन लेने को, लेकिन आपको covaxin दी जा रही है, और आप अगर कहो कि मुझे covaxin नहीं लेनी, तो सरकार ये नहीं कहती कि अच्छा ठीक है फिर कोविशील्ड दे, दे देंगे। सरकार ये कहती है कि फिर आपको कोई वैक्सीन नहीं मिलेगी। जब ये होता है तो फिर संभावना सामने आती है कि ये हाथ मरोड़ के करवाया जा रहा है।
दूसरी बात कहीं-कहीं सुनने में आ रही है, वो ये है कि सरकारी अफसर ये कहने लगे हैं कि भैया तुम अगर वैक्सीन ना लो तो फिर तुम्हें काम पे आने में, तनख्वाह पाने में मुश्किल होने लगेगी। और ये भी एक तरह से जोर जबरदस्ती का मसला है। तो इन सब मुद्दों को लेकर इसलिए हम चिंतित हैं कि प्रशासनिक प्रक्रिया वैध तरीके से, जायज तरीके से चल नहीं रही। इसलिए नहीं कि वैक्सीन का कोई बड़ा खतरा है लेने में, क्योंकि इसलिए कि ये जनतांत्रिक प्रशासन नहीं है।
और सत्यजीत, हमारी पुरानी अनुभव रही है इस तरह से ज़बरदस्ती थोपने का, चाहे वो सही कदम हो या नहीं हो, थोपने का परिणाम अच्छा नहीं होता। आपको पुराने वक्त की याद दिलाता हूँ, जब स्टेरिलाइजेशन की बात हुई थी इमरजेंसी के दौरान, गलत था सही था वो अलग बात है, क्योंकि ज़बरदस्ती थोपी गई थी।
जी जी बिल्कुल।
इसके बाद बहुत दिन तक अभी भी मर्दों का नसबंदी अभी भी बहुत कम होता है हिंदुस्तान में। हिंदुस्तान इस पे काफी नीचे है और इसका मूल वजह लोग बताते हैं जो स्टडी करते हैं इसका, कि जो शोध करते हैं कि ये उस तरह से थोपने के बाद बहुत बड़ा रेजिस्टेंस आम लोगों में क्रिएट हुआ है। तो इसीलिए मुझे आपसे सवाल करना था कि इस तरह से थोपने का क्या परिणाम उल्टा हो सकता है?
तो आप जो पुरानी बातें कह रहे हैं उसका आज का स्वरूप ये है कि वैसे भी हम टीकों को, वैक्सीन्स को लेकर चिंतित हैं समाज में, और सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं, दुनिया भर के समाज में एक वैक्सीन चिंता का विषय है। वैक्सीन चिंता का विषय है, इसके दो कारण हैं। एक कारण ये है कि सब लोगों ने कहा हुआ है दुनिया भर के, सिर्फ हिंदुस्तान के नहीं, कि वैक्सीन बड़ी तेज रफ्तार से बनाई गई है सारे वैक्सीन, और हम सब ये मान के चलते हैं कि अगर कोई चीज तेज रफ, तेज रफ्तार से बनाई जाए तो उसमें कुछ खामियां रह जाएंगी। तो पहला मुद्दा ये है कि हम इसको लेकर चिंतित हैं कि हमें कुछ खामियां रही हुई वैक्सीन्स दी जा रही हैं। सच्चाई ये है नहीं, लेकिन चूंकि हम इतना जोर शोर से सीना पीट रहे हैं, दुनिया भर के वैज्ञानिक, दुनिया भर के प्रौद्योगिक और दुनिया दुनिया भर के प्रशासक, तो इस वजह से इसको बढ़ावा मिलता है, इस चिंता को बढ़ावा मिलता है कि कोई खामियां वाली वैक्सीन दी जा रही है, जबकि यह सही नहीं है। दूसरा मुद्दा यह है कि अब उन्हें प्रगत देश कहें, कम से कम अमीर देश कहें, तो अमीर देशों में एक यूँ सोच है कि वैक्सीन्स अच्छी चीज नहीं है, ये पूरी अवैज्ञानिक, गैर वैज्ञानिक और जुटलाने की बात है, लेकिन सोची जाती है। खास करके अमेरिका में ऐसे उदाहरण है कि बच्चों को लोग वैक्सीन लेने से मना करते हैं और उस वजह से जिन रोगों के खिलाफ बच्चों में वैक्सीन आम पैमाने पर मौजूद हैं, वो ना लेने के कारण उन रोगों का प्रादुर्भाव, उन रोगों का लाभ फिर से दिखाई देने लगा है।
फैलाव फिर से आ रहा है। कुछ पॉकेट्स में अमेरिका में जैसे पॉकेट्स में दिखाई पड़ रहा है।
तो और चूँकि अमीर देशों की संस्कृति, हमारे जो अमीर हैं, शहरी अमीर हैं, वो थोड़ा बहुत अनुकरण करते हैं, तो उनमें भी इस तरह का गैर वैज्ञानिक, इस तरह की गैर वैज्ञानिक सोच थोड़ी बहुत है। ये हुआ दूसरा मुद्दा, वैक्सीन को लेकर समाज में थोड़ी बहुत चिंता होने का। अब इसके, इस, इन दोनों चिंताओं को, जो जायज चिंताएँ हैं नहीं, इन दोनों चिंताओं को दूर करने के लिए सरकार ने क्या करना चाहिए? सरकार ने सही प्रशासनिक प्रक्रियाएँ अपनानी चाहिए, पारदर्शिता के साथ उनका प्रावधान करना चाहिए और समाज को बताना चाहिए कि सच्चाई क्या है, किन कदमों को तेज रफ्तार से लिया गया है, किन कदमों को तेज रफ्तार से नहीं लिया गया। बजाय इसके सरकार भी अपना सीना पीटने लगी है कि हमने स्वदेशी वैक्सीन बनाई, और इस वजह से covaxin की जो चिंता इन दो चिंताओं के साथ-साथ जुड़ गई है, उससे वैक्सीन एंजाइटी, वैक्सीन की चिंता का प्रादुर्भाव बढ़ने लगा है, उसका फैलाव बढ़ने लगा है।
आप ये आप जो कह रहे हैं बिल्कुल सही है, पर इस पे एक बात मैं थोड़ी सी पुरानी बात पे वापस आना चाहता हूँ जो आपने पहले कहा कि इस इस पे सेफ्टी और जो इसका इम्यूनोजेनेसिटी जिसको कहते हैं, एंटीबॉडी हमारे शरीर में पैदा होने का, इस पे शक नहीं करना चाहिए।
तो
Phase one phase two trials पे देखी जाती है।
जी।
तो स्टेज थ्री ट्रायल्स एफिकेसी का प्रमाण है, कितना कंट्रोल कर रहा है या नहीं, जो वैक्सीनेटेड है, जिनको वैक्सीन नहीं दिया गया है, उनमें क्या फर्क है वो नजर आता है। और ये सही है कि ये फेज थ्री ट्रायल जो होना चाहिए था वो शुरू हो गया है। covaxin की फेज थ्री ट्रायल्स इस वक्त चल रहा है, उसकी डेटा, प्रिलिमिनरी डेटा जिसके आधार पे इमरजेंसी यूज की आप परमिशन दे सकते हैं, उसकी एक डेढ़ महीने की सिर्फ वक्त चाहिए था। और क्योंकि हमारे यहाँ इस वक्त नंबर्स कम हो रहे हैं तो हम इतना जल्दबाजी में इसको करने का हेल्थ, पब्लिक हेल्थ का कोई इस पे लगता है कि आ, इस, कोई सोच इस पे रही, बल्कि आप जो कह रहे हैं कि वैक्सीन नेशनलिज्म की सोच कि हम भी दिखाते हैं, हम भी बाहुबली है, हम भी वैक्सीन बनाए हैं, दूसरों की अपेक्षा हम भी तेजी से बनाए हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा, इस तरह की चीजें दिखती है। तो क्या आपको नहीं लगता कि हमें एक डेढ़ महीना अगर रुकते डेटा मिलने से, एफिकेसी इसकी प्रमाण होने से, तो इससे फर्क पड़ता? क्योंकि हर्षवर्धन साहब ने, हमारे हेल्थ मिनिस्टर है, उन्होंने डॉक्टर भी है, उन्होंने भी ये कहा है कि एफिकेसी दोनों का बराबर है, पर एफिकेसी बराबर होने के प्रमाण तो फेज थ्री ट्रायल्स का डेटा है जो हमारे पास इस वक्त नहीं है।
बिल्कुल सही कहा आपने। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि या तो पहले पहले नतीजे आने तक रुकते, जो चंद ही हफ्तों में आने वाले हैं जैसे कि आप कह रहे हैं, या तो मैं याद दिलाऊं आपको दर्शकों को कि भारत बायोटेक के डॉक्टर कृष्णा एल्ला ने सुना है, कहा था कि भैया बगैर एफिकेसी दिखाए हुए पहले भी वैक्सीन्स को अप्रूवल और इजाजत मिली है, ये कोई पहली बार नहीं हो रहा। सच्चाई उसमें कितनी है वो बात अलग रखिएगा, लेकिन अगर यूँ करना था, अगर बगैर उपयोगिता नापे, असरदारी नापने के पहले ही अगर आपने इजाजत देनी थी तो कहते, भारत की जनता से कहते कि जरूरत है वैक्सीन्स की, इस वैक्सीन का इस्तेमाल phase one phase two trial के नतीजों के आधार पर हम क्लिनिकल ट्रायल मोड में देश भर में शुरू करना चाह रहे हैं, इसलिए कि महामारी का वक्त है, उसके खिलाफ जो कोई संसाधन मिले वो बड़े काम के होंगे। हम जनता से आवाहन करते हैं कि इस एफर्ट में, इस काम में जनता हमारा साथ दे और अपने आप को स्वयंसेवक मानकर इसमें शिरकत करें। जनता को बालिग समझिए, जनता को जानकारी दीजिए, जनता को अपने निर्णय स्वेच्छा से पूरी जानबूझ के साथ देने लेने दीजिए।
वॉलंटियर
इसे जनतांत्रिक प्रशासन कहते हैं।
इसे जनता
ये करते तो आपको हमें कोई मुसीबत नहीं होती।
जनतांत्रिक, पारदर्शी और एक जनवादी सरकार की ये नियत होनी चाहिए, न कि थोपने की। और इसके बाद कहते हैं कि इन्फॉर्म्ड कंसेंट के जगह पर जबरदस्त जबरदस्ती कंसेंट लेने की बात इस वक्त हो रही है। नौकरी नहीं रहेगी, तनख्वाह नहीं मिलेगी, वगैरह वगैरह बातें आ रही है। और ये तो साफ है कि ये वैक्सीन लीजिए नहीं तो नहीं मिलेगा, ये तो कहा जा रहा है। आखिरी बात पे मैं आ रहा हूँ सत्यजीत, यह अगर सवाल है कि वैक्सीन सेफ है नहीं है, तो क्या आप और हमें इस वैक्सीन में वैक्सीन लेना चाहिए? आपका क्या इस पे मत है? क्योंकि हमारी इस बातचीत से लोगों को न लगे कि वैक्सीन शायद लेना ही नहीं चाहिए, ये हम कह रहे हैं।
जी जी।
हमारा सरकारी प्रक्रियाओं से बहस है, हमारा बहस वैक्सीन से नहीं है। तो ये आपके क्या
तो प्रबीर, जो ये सवाल मुझे बार बार पूछा जाता है, मैं जो हर वक्त जवाब देता हूँ वो यहाँ भी देता हूँ। अगर मुझे आज अभी covaxin मेरा नंबर आया और मुझे covaxin मिला और मुझे कहा गया कि कंसेंट फॉर्म पे इजाजत के पर्चे पर दस्तखत कीजिएगा और वैक्सीन लीजिएगा, मैं ले लूँगा, मैं दस्तखत करूँगा, मैं ले लूँगा और मैं मेरा स्वातंत्र्य सरकार के प्रशासनिक रवैये पर टीका करने का अबाधित रखूँगा, क्योंकि सवाल वैक्सीन के सेफ्टी को लेकर नहीं है, सवाल सरकार के प्रशासनिक रवैये पर है।
सरकार पॉलिसी के ऊपर है, न कि वैक्सीन हमें या आपको लेना चाहिए नहीं, क्योंकि आप हमारे साथ रहे हैं कई बार इस तरह की बातचीत में, तो मैं भी आपके से साथ सहमति प्रकट करता हूं कि मैं भी वैक्सीन ले लूंगा।
जी बिल्कुल।
और जो लोग सोचते हैं कि शायद एडवर्स रिएक्शन होता है, उनको समझना चाहिए कि अगर इस पैमाने पर टीका दी जाती है, वैक्सीनेशन होती है, तो एक्सीडेंट कहिए, कोइंसिडेंस कहिए, कुछ लोगों का जो दूसरी बीमारी है वो निकल के आ सकता है उस वक्त। ये वैक्सीन के वजह से नहीं, एक कोइंसिडेंस के रूप में होता है। और हर बड़े वैक्सीन की जो प्रक्रिया होती है इसमें ज़रूर ये चीज़ें होती है। तो ये आप सड़क क्रॉस करते एक्सीडेंट हो सकता है, तो उसको आप नहीं कहेंगे इसीलिए हम सड़क नहीं क्रॉस करेंगे। तो ये चीज़ अलग चीज़ है और इसीलिए इस वहम में ना पड़े कि शायद वैक्सीन की वजह से ये सब हो रहा है। बड़े वैक्सीन जब इस्तेमाल होता है बड़े पैमाने पे, ये तो चीज़ें आपको समझना पड़ेगा कि ये स्वाभाविक है कि कुछ और भी चीज़ें साथ साथ हो सकता है जिससे वैक्सीन से कोई रिलेशन नहीं है, कोई संबंध नहीं रखता। आज हम इस बात को यहीं ख़त्म करते हैं। सत्यजीत, धन्यवाद हमारे साथ होने के लिए और हमारे दर्शकों को।
ज़रूर हमारे वेबसाइट पे आइए और हमारी जो वीडियोस है उसको देखते रहिएगा। इस चर्चा को हम आगे के लिए भी जारी रखेंगे।